Welcome to Unique Web School. इस वीडियो में हम लोग देखेंगे किस तरह से आप लोग infix L M S P H P script को इंस्टॉल कर सकते हो, ठीक है। तो ये जो स्क्रिप्ट है ये कोर्स सेलिंग वेबसाइट के लिए है। अगर आप लोग कोर्स सेलिंग वेबसाइट क्रिएट करना चाहते हो तो ये जो स्क्रिप्ट है इसको आप लोग बाई कर सकते हो। बाई करने के बाद इसको किस तरह से इंस्टॉल करते हैं वही हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं, ठीक है। अगर इसका डेमो आप लोग देखना चाहते हो तो यहाँ पर लाइव प्रीव्यू में क्लिक करके इसका डेमो देख सकते हो और इसका जो सेल है वो आप लोग देख सकते हो ऑलमोस्ट 900 सेल हो चुका है। और इसका जो रेगुलर लाइसेंस है वो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। इसका एक्सटर्नल लाइसेंस भी है। अगर आप मल्टीपल वेबसाइट को होस्ट करते हो तो आप लोग एक्सटर्नल लाइसेंस बाई कर सकते हो और अगर आप लोग सिंगल वेबसाइट को होस्ट करोगे तो आप लोग रेगुलर लाइसेंस को बाई कर सकते हो, ठीक है। तो इसका जो डेमो लुक है वो हम लोग देखेंगे लाइव प्रीव्यू में क्लिक करके। हम लोग यहाँ पर लिंक दिया हुआ है इसका डेमो का, तो इस लिंक के ही क्लिक करते हैं और इसका डेमो हम लोग यहाँ पर देखते हैं। इसका जो डेमो है वो यहाँ पर हमारे सामने है। इसको एक्सेप्ट करते हैं और यहाँ पर हम लोग इसको क्लोज करते हैं पॉपअप मेनू को। और यहाँ पर देख सकते हो इस तरह सा डिज़ाइन होगा आपका होम पेज का और यहाँ पर कोर्स होगा। यहाँ पर व्यू ऑल कोर्स में हम लोग जाते हैं और यहाँ पर ऑल कोर्स देखते हैं। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कोई भी कोर्स को अगर हम लोग ओपन करते हैं तो वो किस तरह से दिखाई देता है वो हम लोग यहाँ पर क्लिक करके देखते हैं। और यहाँ पर हमारा कोर्स ओपन हो चुका है और यहाँ पर ओवरव्यू, यहाँ पर करिकुलम और यहाँ पर देख सकते हो रिव्यू ऑप्शन भी है। और इस कोर्स को लेने के लिए यहाँ पर बाय now और एडिट टू कार्ट में क्लिक करके इस, <coughs> इसको आपका जो स्टूडेंट है वो बाई कर सकते हैं, ठीक है। तो इसको हम लोग क्लोज करते हैं और देखते हैं किस तरह से ये जो स्क्रिप्ट है इसको हम लोग इंस्टॉल कर सकते हैं, ठीक है। तो इसके लिए हम लोग यहाँ पर सी पैनल ओपन कर चुका है हमारा सर्वर का और यहाँ पर हम लोग का हमारा Unique Web School ये जो स्क्रिप्ट है इसको इंस्टॉल करने के लिए सबसे पहले इसको डाउनलोड करना होगा बाई करने के बाद। तो हम लोग ऑलरेडी इसको डाउनलोड करके रखे हैं, तो इसको हम लोग अनजिप करते हैं। तो राइट बटन क्लिक करते हैं और यहाँ पर एक्सट्रैक्ट फाइल में क्लिक करते हैं और ये जो जिप फाइल है इसको हम लोग अनजिप करके रखते हैं। और ये जो फोल्डर ओपन हो चुका है इसके अंदर जाना है और यहाँ पर जाना है और यहाँ पर डॉक्यूमेंट फाइल में आप लोग इसको किस तरह से इंस्टॉल करते हो उसका डॉक्यूमेंट है। और यहाँ पर इस अपलोड डॉट जिप इसको हम लोगों का हमारा सर्वर में अपलोड करना है और यहाँ पर अपग्रेड वर्जन भी है यहाँ पर। तो हम लोग क्या करेंगे, ये जो अपलोड डॉट जिप इसको हम लोग हमारे सर्वर में अपलोड कर देते हैं। इसलिए हम लोग हमारा सी पैनल में आते हैं और यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, हमारा फाइल मैनेजर में जाएंगे। तो यहाँ पर हम लोग जाते हैं फाइल मैनेजर में। ओके, फाइल मैनेजर में आने के बाद यहाँ पर हमारा जो डोमेन है जिसके अंदर हम लोग इसको इंस्टॉल करने वाले हैं उसको ओपन करते हैं और यहाँ पर अपलोड बटन में क्लिक कर देते हैं।
उसके बाद यहाँ पर सिलेक्ट फाइल में क्लिक करना है और आपका जो फाइल है उसको यहाँ पर सिलेक्ट कर देना है। तो मेरा फाइल को यहाँ पर मैं सिलेक्ट कर देता हूँ यहाँ पर। ओके, सिलेक्ट करने के बाद आपका जो फाइल है वो यहाँ पर अपलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। अपलोड होने के बाद आप लोग इसको इजीली इंस्टॉल कर सकते हो। इसको क्या करना है, इसको अनजिप करना है। अनजिप करने के बाद आपको इसको आ, इस, इसका जो फाइल है उसको मेन डोमेन के अंदर लाना है और उसके बाद आपका डोमेन को इंटर करना है और इंस्टॉलेशन का जो प्रोसेस है वो आ जाएगा, उसको आप लोगों को करना है, ठीक है। तो ये हम लोग प्रैक्टिकली देखेंगे। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो हमारा हंड्रेड परसेंट अपलोड हो चुका है। तो हम लोग बैक जाते हैं, यहाँ पर गो बैक में जाते हैं और यहाँ पर जिप फाइल को हम लोग अनजिप करेंगे। यहाँ पर राइट बटन क्लिक करते हैं और एक्सट्रैक्ट फाइल में क्लिक करते हैं और यहाँ पर एक्सट्रैक्ट फाइल, तो हमारा जो फाइल है वो यहाँ पर अनजिप हो जाएगा। अनजिप होने के बाद हम लोग इसको क्लोज करते हैं और यहाँ पर फोल्डर नाम का ऑप्शन है, यहाँ पर जाना है, अपलोड नाम का फोल्डर है। उसके बाद यहाँ पर सिलेक्ट में क्लिक करना है ऑल और यहाँ पर मूव कर देना है यहाँ पर हमारा मेन डोमेन के अंदर। तो यहाँ पर अपलोड का जो टेक्स्ट है इसको क्लोज कर देना है और यहाँ पर मूव फाइल में क्लिक कर देना है, ठीक है। तो हमारा जो सारा फाइल है वो हमारा मेन डोमेन के अंदर आ जाएगा, यहाँ पर आ गया है। उसके बाद हमारा जो डोमेन है उसको इंटर कर देना है और यहाँ पर हमारा जो डोमेन है वो इंटर हो चुका है और यहाँ पर इंस्टॉलेशन का जो प्रोसेस है वो यहाँ पर आ गया है। तो हम लोग यहाँ पर गेट स्टार्ट में क्लिक करते हैं और यहाँ पर जो सर्वर रिक्वायरमेंट है सब कुछ हम लोगों का सही है, फोल्डर रिक्वायरमेंट सब कुछ सही है। उसके बाद यहाँ पर लेट्स गो टू नेक्स्ट में क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपका परचेस कोड देना है, तो मेरा जो परचेस कोड है वो यहाँ पर मैं दे चुका हूँ। उसके बाद हमारा जो इवेंट मार्केट का ईमेल अकाउंट है वो यहाँ पर देना है और यहाँ पर हमारा वेबसाइट का यूआरएल ऑटोमेटिक आ गया है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर लेट्स गो नेक्स्ट में क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको क्या करना है, आपका डाटाबेस डाटाबेस में यहाँ पर होस्ट नेम में लोकल होस्ट देना है और यहाँ पर चेंज कर डाटाबेस पोर्ट को चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर आपको डाटाबेस का नेम देना है और यहाँ पर रूट में यहाँ पर आपका यूज़र नेम देना है और यहाँ पर डाटाबेस पासवर्ड देना है, ठीक है। तो हम लोग क्या करने वाले हैं, सबसे पहले हम लोग का जो डाटाबेस है उसको क्रिएट कर लेते हैं, ठीक है।
इस बार हमारा जो डाटाबेस है उसको हम लोग क्रिएट करते हैं। तो चलिए हम लोग हमारे सी में आते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको जाना होगा, यहाँ पर डाटाबेस नाम का ऑप्शन होगा और यहाँ पर माई एसक्यूएल डाटाबेस यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा। तो यहाँ पर मैं माई एसक्यूएल डाटाबेस में क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर मैं माई एसक्यूएल डाटाबेस में क्लिक करता हूँ। उसके बाद यहाँ पर क्रिएट न्यू डाटाबेस, तो यहाँ पर आपको जो डाटाबेस है उसका नेम देना होगा। तो यहाँ पर आप लोग कुछ भी नेम दे सकते हो, जो आपका अच्छा लगता है वही नाम आप लोग यहाँ पर दे सकते हो। तो मैं यहाँ पर मेरा जो वेबसाइट है उसका नेम से मैं यहाँ पर डाटाबेस का नाम रखूँगा। यहाँ पर यहाँ पर हमारा वेबसाइट है कोड वार्ता, तो इसको मैं कॉपी करता हूँ और यही नाम मैं यहाँ पर यहाँ पर मैं रख देता हूँ, ठीक है। तो ये हमारा डाटाबेस का नेम है। उसके बाद यहाँ पर क्रिएट डाटाबेस नाम का जो ऑप्शन है यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा। तो यहाँ पर मैं क्लिक डाटाबेस में क्लिक करता हूँ, क्रिएट डाटाबेस में, ठीक है। तो हमारा जो डाटाबेस है वो क्रिएट हो चुका है। तो यहाँ पर हमारा जो डाटाबेस है वो तो क्रिएट हो चुका है, लेकिन हमारा जो डाटाबेस के यूज़र है उसको क्रिएट करना बाकी है, ठीक है। तो हम लोग उसको क्रिएट करते हैं, इसलिए हम लोग स्क्रॉल डाउन करेंगे और यहाँ पर देख सकते हो एस क्यू एल यूज़र और यहाँ पर एडेड न्यू यूज़र। तो यहाँ पर आपको आपका यूज़र नेम देना होगा। तो मैं यहाँ पर कोड वार्ता यूज़र देता हूँ, ठीक है। आप लोग कुछ भी नेम दे सकते हो। उसके बाद यहाँ पर पासवर्ड और आपका जो कन्फर्म पासवर्ड है वो यहाँ पर देना है, लेकिन मैं यहाँ पर पासवर्ड को जनरेट करूँगा, इसलिए यहाँ पर पासवर्ड जनरेटर नाम का ऑप्शन दिखाई देगा, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। तो मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ और ये जो पासवर्ड है इसको कॉपी करना है, ठीक है। अगर आप लोग चाहते हो ये पासवर्ड नहीं रखना तो जनरेट यहाँ पर क्लिक करना है। तो आप लोग जितने बार यहाँ पर जनरेट करोगे उतने बार आपका पासवर्ड चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो यही पासवर्ड को मैं कॉपी करता हूँ। कॉपी करने के बाद आपको आपका नोटपैड ओपन करना होगा। उसके बाद आपका जो नोटपैड है उसमें आप लोगों का जो आपका जो पासवर्ड है उसको कॉपी करके पेस्ट कर देना है और इसको सेव कर देना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर I have copy this password यहाँ पर क्लिक टिक मार देना है। उसके बाद यूज पासवर्ड यहाँ पर क्लिक कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा जो पासवर्ड है वो आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर क्रिएट यूज़र नाम का जो ऑप्शन है यहाँ पर क्लिक करना होगा। तो मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ और हमारा जो यूज़र है वो सक्सेसफुली यहाँ पर क्रिएट हो चुका है। तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग यहाँ पर गो बैक में जाते हैं। गो बैक में आने के बाद आपका जो डाटाबेस है और यूज़र है उसको कनेक्ट करना है। तो आप लोग ये कैसे करोगे, इसलिए आपको स्क्रॉल डाउन करना है। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हो एडेड यूज़र टू डाटाबेस। तो आपका जो डाटाबेस है यूज़र है वो सबसे पहले यहाँ पर सिलेक्ट कर देना है। उसके बाद यहाँ पर डाटाबेस, तो यहाँ पर आपको डाटाबेस सिलेक्ट कर देना है, ठीक है। तो उसके बाद आपको यहाँ पर एडेड में क्लिक कर देना है। यहाँ पर मैं एडेड में क्लिक कर देता हूँ और हमारा जो यूज़र और डाटाबेस है वो कनेक्ट हो चुका है। उसके बाद यहाँ पर ऑल में क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पर आपको मेक चेंज में क्लिक कर देना है, ठीक है। तो उसके बाद यहाँ पर आपका जो यूज़र है और डाटाबेस है उसको कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद आपका जो नोटपैड है उसमें इसको सेव कर देना है, ठीक है। यहाँ पर मैं इसको सेव कर देता हूँ।
डाटाबेस क्रिएट करने के बाद हम लोग यहाँ पर डाटाबेस का नेम दे देते हैं। यहाँ पर हम लोग डाटाबेस को कॉपी करते हैं और यहाँ पर देते हैं और उसके बाद यहाँ पर डाटाबेस यूज़र को कॉपी करते हैं और यहाँ पर देते हैं। उसके बाद डाटाबेस पासवर्ड, तो यही पासवर्ड को कॉपी करते हैं और यहाँ पर दे देते हैं, ठीक है। तो सब कुछ देने के बाद आपको यहाँ पर लेट्स गो टू नेक्स्ट में क्लिक करना है और यहाँ पर आपका जो ईमेल एड्रेस है एडमिन सेटअप के लिए, तो आपका ईमेल एड्रेस यहाँ पर डाल देना है। तो मेरा जो ईमेल एड्रेस है वो मैं यहाँ पर दे देता हूँ, ठीक है। ओके, उसके बाद यहाँ पर पासवर्ड में आपका जो पासवर्ड है वो देना है, तो मैं यही पासवर्ड कॉपी करके यहाँ पर डाल देता हूँ। उसके बाद यहाँ पर रेडी टू गो में क्लिक कर देना है, तो मैं यहाँ पर रेडी टू गो में क्लिक कर देता हूँ और हमारा जो साइट है वो यहाँ पर इंस्टॉल हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हो टेक सम टाइम, तो प्लीज़ डू नॉट रिफ्रेश और क्लोज दिस ब्राउज़र। तो हमारा जो इस ब्राउज़र है इसको क्लोज और रिफ्रेश नहीं करना है। तो यहाँ पर देख सकते हो इंस्टॉल हो चुका है। ये हमारा जो एडमिन का ईमेल है वो यहाँ पर है और यहाँ पर गो टू होम में जाते हैं और हमारा जो वेबसाइट है वो यहाँ पर हम लोगों के सामने ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हो हमारा वेबसाइट यहाँ पर हमारे सामने ओपन हो चुका है। तो इसको हम लोग किस तरह से सेटअप करते हैं वो अगर देखना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, तो मैं उसका जो वीडियो है लेकर आ जाऊंगा। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर इस वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और हमारा जो unique web school YouTube channel है उसको सब्सक्राइब करके हमारे साथ बने रहिए। थैंक्स.